हेलो एवरिवन वर्सटाइल लेजर चानल में आपका हार्दिक स्वागत है तो आज हम एक ब्यूटिफल से प्लांट सिंगोनियम के बारे में बात करेंगे ये दिखे ये एक और्नमेंटल प्लांट है और बहुत सारी वेराइटीज में आपको मिल जाएगा ये रेट सिंगोन है और इसकी जो पतियां है बहुत ही ज़्यादा ब्यूटिफल होती है इसकी जो वेन से वह भी आप देख सकते हैं डाक रेड कलर में है और बहुत ही ज़्यादा अच्छी फॉलेज वाला ये प्लांट होता है बहुत ज़्यादा अच्छी वेराइटीज में आता है इसकी प्रोपगेशन और फर्टिलाइजर, वाटरिंग इन सब के बारे में बात कर लेते हैं, अगर आपके पास भी ये प्लांट है, तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, तो सॉयल मिक्स जो है, इसकी आप इस तरीके से बनाएं, कि वैल ड्रेंड हो सॉयल मिक्स, और एक पार आपस में सॉयल ले लीजिए, गार्डन सॉयल, और एक पार रिवर्स एंड और एक पार कम्पोस ले लीजिए, और बहुत अची सी सॉयल मिक्स है, वो बना लीजिए, जहां तक पॉट की साइज है, वो प्लांट पर डिपैंड करती है, और प्लांट जो है, अगर चोटी सी साइज में भी आते है, देखिए, यह वाला जो प्लांट है, कितना चोटा है साइज में, और यह वाला जो प्लांट है, यह देखिए, और इन प्लांट को देखिए, तो यह प्लांट है, इनकी साइज पर डिपैंड करेगा, इसको कितना बड़ा सा पॉट दिया ह और बाकी जो छोटे प्लांट्स है उनको बहुत ही छोटे पॉट दिये हुए हैं यह जो पॉट है यह 12 इंच तक होगा और इससे छोटे वाले जो पॉट है वो 7-8 इंच 10 इंच और उससे कम में भी आप लगा सकते हैं इस प्लांट को जहां तक इसकी प्रोपागेशन की बात है तो यह जो प्लांट है यह वाटर और सोईल दोनों में ही अच्छे से प्रोपागेट हो जाता है आप देखिए इसकी जो पतियां है वो कितनी खुबसूरत है और इसे प्रोपागेट करने के लिए इस प्लांट को आप यहां से देखिए इसकी एक ब्रांच ऐसे ले यह कटिंग से भी प्रापगेट हो जाता है और इसमें एरियल रूट्स निकलती है जिसे मनी प्लांट में निकलती है अगर आप इसे बिलकुल शैडी एरिया में रख देते हैं जहां पर बिलकुल भी दूप नहीं आएगी ऐसे एरिया में अगर आप इसे रख देंगे तो य तो यह इस प्लांट की बहुत खासियत है कि अगर आप इसे धूप में रखते हैं तो यह इस तरीके से मॉर्निंग धूप में कहने का मतलब इन डारिक जो सनलाइट होती है उसमें आप इसे रखते हैं तो यह बहुत अच्छे से ग्रो हो जाता है इसको बहुत जादा धूप नहीं चाहिए सिफ मॉर्निंग की जो सनलाइट होती है दो से तीन गंडे की वो इसके लिए काफी होती ह और अगर आप इलकुल शेडी एरिया में रख देते हैं तो यह मनी प्लांट की तरह एरियल रूट्स डेवलेप करता है और वाइन की तरह वर्क करने लग जाता है वाल पे सपोर्ट से चड़ने लग जाएगा और बाकी यह गंबलों में प्लांट की तरह ही रहता है और दे अब यह विंटर्स में डॉमेंसी में चला जाएगा विंटर्स में इसका रेस्ट पीरियड होता है इसलिए डॉमेंसी में चला जाता है और समर्स में देखिए यह बहुत अच्छी नई नई पतियां जो है वो डेवलेप करता है यह जो प्लांट है यह कटिंग के अलावा भी प्रोपगेट हो सकता है ये बेबी प्लांट्स निकालता रहता है इसके गमले में आप देख सकते हैं हर थोड़े थोड़े दिन में आपको बेबी प्लांट्स दिख जाएंगे जब ये ग्रोथ करता है समर्स में बहुत जादा ही बेबी प्लांट्स निकालता है उसके अल यह जो आप प्लान्त देख रहे हैं यह चोटी पतियों वाला प्लान्ट है इससे भी छोटी बिलकुल टीनी साइज की पतिया भी आती है आप टाइनी साइज की पतिश की according आप pot की size और यह सब देखियेगा तब ही आप select कीजिए plant की size देखकर ही pot की size select करें उसके अलावा आप इस तरीके के जो plants है singonium की देखिए ये green वाला singonium है और इसका जो shape है heart shape है बहुत ही ज़ादा beautiful है और बहुत ही ज़ादा dark color है leaves का तो यह इस तरीके के जो सिंगोनियम होते हैं, उनको आप अगर ट्रेल करवाना चाहते हैं, तो आप हैंगिंग बस्किट में लगा के करवा सकते हैं उसके अलावा आप इसे मॉसिटिक देते हैं, तो मॉस्टिक की help से यह बहुत अच्छे से grow हो जाता है और मॉस्टिक में जैसे जैसे आप water डालते रहेंगे पानी डालते रहेंगे तो वैसे वैसे यह मॉस्टिक पे आगे से आगे grow होता रहेगा तो यह इस plant की खास्यत होती है कि यह जो plant है ये मनी प्लांट की तरह ग्रो हो जाता है अगर आप इसे बांस का सपोर्ट या मॉस्टिक का सपोर्ट दे के शेड में रख देते हैं तो अगर आप इसे ऐसी जगे रखते हैं जहां पर मॉर्निंग की धूप मिल जाए इसे थोड़ी दो से तीन गंडे की और बाकी जो है इसे ठनी हुई धूप मिलती रहे और फ्रेश एडवार्मेंट रहे ब्राइट लाइट तो ये बहुत अच्छे से प्लांट की तरह डेवलेप होता है और बहुत सारे बेबी प्लांट भी समर्स में निकालता रहता है तो ये सारी इस प्लांट की बात हो गई तो चलिए अब हम इसकी फर्टिलाइजर की बात कर लेते हैं इस प्लांट में बहुत कम फर्टिलाइजर चाहिए ये ज़्यादा फर्टिलाइजर नहीं मांगता है और ज़्यादा इसकी केर भी नहीं करनी परती बहुत अच्छी से ग्रो हो जाता है और बहुत अच्छी सी colorful leaves आपके garden में छोड़ता रहता है तो इस plant के लिए fertilizer के लिए तो आप फेब में और सेप्टेंबर में दोनों ही महीनों में इसमें fertilize कर सकते हैं उसके अलावा भी अगर आप fertilizer करना चाहते हैं तो बहुत ज़दा fertilizer इसी नहीं चाहिए आप इसमें cow dung और vermicomposed डाल सकते हैं liquid fertilizer भी डाल सकते हैं अगर summer's में डाल रहे हैं तो और बाकी आप एक-एक मुठी हर एक-दो महीने में डाल सकते हैं और अगर आप नहीं fertilizer देंगे तब भी यह plant कुछ भी इसका खराब नहीं होगी इसकी पतियां या इससे बहुत ज़दा डिमांड नहीं रहती है fertilizer की तो यह बहुत ही ज़दा अच्छा प्लांट है जो की survive कर जाता है कम fertilizer में जहां तक watering की बात है तो top soil सूखने पर ही इसे watering क कीजिए और morning satellite इसे proper दीजिए और अगर आप इसमें chemical अगर यूज करना चाहते है वैसे तो जरुरत ही नहीं पड़ती इसमें कभी chemical यूज करने की लेकिन फिर भी NPK जो है वो बहुत ही कम मात्रा में liquid बना के और आप इसमें यूज कर सकते हैं जैसे एक लीटर में आप पोटर साइड की जो लीव से इनको कट करके और आप इसे बहुत अच्छा सा बॉल शेप दे सकते हैं बुशी बना सकते हैं यह पर्मनेंट प्लांट है इंडूर प्लांट है और morning दूप में बहुत अच्छे से ग्रो हो जाता है बिलकुल outdoor भी नहीं रहता है और बिलकुल इंडूर रखेंगे तो money plant जैसा work करेगा तो आप इसे morning की दूप दे दीजिए और कभी-कभी इसे शाम के समय बाहर भी निकालते रहिए ताकि यह बहुत अच्छे से ग्रो भी होता रहे इसे रात की शाम की चांदनी जो होती है रात की वो भी मिल जाए और शाम की fresh हवा भ बाहर भी निकालिए ताकि यह बहुत अच्छे से ग्रो कर सके इने fresh environment भी मिल सके बिल्कुल indoor plant रखने से फिर उनकी जो पत्तियां होती है उनमें वो color नहीं आपाता जो sunlight से आता है जो fresh environment से आता है तो यह चीजों का धियान रखिए तो आज जो है singonium plant पर यही सारी बाते आ अगर आपको वीडियो अच्छे लगी हो तो like share जरूर कीजिएगा और अगर आप नए subscriber है तो bell icon प्रेस करके और चैनल पे comment भी करते रहेगा और पूरी video watch कीजिएगा thank you so much for watching bye bye मिलते है next किसी video में और किसी नए plant के साथ thank you so much